आ, मुझे लगता है कि ये बड़े गर्व की बात है हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय के लिए, which is the only oldest university of the state, के माननीय राष्ट्रपति जी जो हैं वो कन्वोकेशन के लिए यहाँ पर आ रहे हैं। This is twenty six convocation जिसमें कि वो प्रेजाइड ओवर करेंगी और uh, जो है दीक्षांत uh, उद्बोधन मैडम राष्ट्रपति दे रही हैं। हमारे पास टोटल दो सौ दस विद्यार्थी होंगे, जिनमें पी एच डी के लिए निन्यानवे है और गोल्ड मेडल जो है वो एक सौ ग्यारह है। उन विद्यार्थियों का एक साथ in front of madam president वो ओथ लेंगे, खड़े होंगे, लेकिन मैडम राष्ट्रपति जो है अपने हाथ से केवल दस बच्चों को जो है वो गोल्ड मेडल देंगे। हालांकि पहले भी जब हमारी अक्टूबर दो हज़ार अठारह में कन्वोकेशन हुई थी, उस समय में फॉर्मर हमारे ऑनरेबल president जो है रामनाथ कोविंद जी आए थे और दो हज़ार उन्नीस में हमारे जो उस समय के एच आर डी मंत्री, शिक्षा मंत्री गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रमेश पोखरियाल जी दो हज़ार उन्नीस में आए थे। दो हज़ार उन्नीस के बाद कोविड के कारण हमारी कन्वोकेशन नहीं हो पाई और इस अंतराल तीन साल के बाद ये कन्वोकेशन हो रही है और अभी हम पिछला जो बैकलॉग है वो कंप्लीट कर रहे हैं। इसमें जो प्रेजाइड ओवर कर रहे हैं हमारे ऑनरेबल गवर्नर हैं जो प्रेजाइड ओवर करेंगे, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हैं वो होंगे और ऑनरेबल डिप्टी सी एम जो है वो कंट्री के बाहर गए हैं, उस कारण से नहीं आ पाएंगे, और लीडर ऑफ अपोजिशन वो रहेंगे डाइस पे, और हमारे एजुकेशन मंत्री हैं और लोकल एम पी हैं और एम एल ए हैं।